नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Deep Knowledge में आज एक question लेना चाहता हूँ, एक बच्चे का कुछ दिन पहले हमारे YouTube के एक वीडियो के नीचे comment आया था Sir, how to get out of middle class trap and grow in life, both financially and spiritually? कि कैसे हम इस middle class trap से बाहर निकलें और दोनों तरीके से grow हो सकें financially भी और spiritually भी जो बहुत खुशी हो रही कि आपने इस तरह से सोचा है क्योंकि आजकल जिस तरह से knowledge बढ़ता है और लोग खोचते हैं बच्चों को, आप जैसे बच्चों को trap करने के लिए तो या तो आदमी पूरी तरह से लालची हो जाता है या तो पूरी तरह से अपने आपको अपनी पढ़ाई लिखाई और अपनी नौकरी को neglect कर देता है और वो किसी संस्था के साथ जुड़ करके वो spiritual काम करने की कोशिश करता रहता है तो आपकी शुरुआत तो हो चुकी है कुछ points है मैं चाहूंगा आप उसको note down करें इसने मुझे help किया है इन ही दोनों चीज़ों को करने के लिए मैं financially भी अब stable हूँ काफी stable हूँ और spiritually भी मैं उस चीज़ को पाथ चुका हूँ जो मैं चाहता था तो इन points को note करिए सबसे पहला point है continuous learning देखिए अब तक आपकी पढ़ाई होती रही है college की वज़े से exams की वज़े से या हो सकता है आपके profession की वज़े से लेकिन successful होने के लिए दोनों तरफ financially as well as spiritually ये depend करता है कि आप कितना question पूच सकते हैं हमें से जाधर लोग के पास schools ने इस तरह से नहीं पढ़ाया कि questions आएं तो you need lots of good questions इसलिए continuous learning करिए किताबें पढ़िए online courses लीजिए workshop से पन करिए जहां जहां afford कर सकें करते रहिए एक learning mind रखिए अपना ये मत सोचें कभी भी मत सोचेंगा इस तरह से कि मैं एक बार अपने करियर को चालू कर लूँगा या एक बार मैं spirituality को समझ जाऊंगा मेरी life settled हो जाएगी ये attitude कभी मताने दिजेगा because जैसे ही आपने अपने आपको settled समझा satisfied समझा तो growth रुख जाती है learning stop हो जाती है दूसरा point है दोस्तों networking connect with professionals outside your immediate circle आपका जो भी immediate circle है आपका इसी office में काम करते है आपका परोस है आपके friends और relatives है ये बहुत limited होते है इससे बाहर निकलिए आप धेर सारे अलग-लग type के लोगों के साथ connect करिए इन connection से आपको तीन चीज़े मिलेंगी opportunities, advice और बहुत नए नए perspective बहुत बार हम लोग केवल किताबे पढ़के या online course करके जो चीज़ें theory में समझते हैं वो चीज़ें आपको practice में समझ में आएगी जब आप connect करेंगे लोगों से मैं भी recently नागपूर गया था वहाँ पर कई लोगों से मिला आजकल हम लोग अपने website को launch करने वाले हैं उसकी तियारी चल रही है dkbrains.com तो उसके चकर में हम बैंगलोड जाते रहते हैं वहाँ पर भी कई companies से हम लोग मिले हैं और मैं देखता हूँ जितनी बार मैं किसी बंदे से मिलता हूँ तो ऐसा हो जाता है जैसे कि एक खजाना लेके आता हूँ मैं वहाँ से क्योंकि books के साथ मुझे एक introduction होता है किसी चीज़ के बारे में लेकि जब किसी इंसान से मैं connect करता हूँ तो वो aspects दिखते हैं जो मैं explain नहीं कर सकता हूँ successful होने के लिए यह समझे कि आप जिस इंसान से connect कर रहे हैं वो एक तरह का computer system है और वो आपको practical data देता है जैसे AI दूसरे computer से सीखता है ऐसे इंसान को अगर दूसरे इंसान से connect करके नहीं सीख रहा है तो उसके लिए वो बहुत बड़ी चीज मिस कर रहा है तीसरा point है invest wisely अगर आप student है तो obviously आप अपना time इंवेस्ट करेंगे अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आप अपना पैसा इंवेस्ट करेंगे इसके बारे में मैंने बहुत बार आपसे बात की है कि हम लोग किसी से बात करके और उसके उपर ट्रस्ट करके इंवेस्ट करते हैं यह मुझे बहुत बात में पता चला कि हम authority bias में फस जाते हैं मुझे याद है करीब 10 साल पहले मेरा भाई एक flat कर दी रहा था नौइडा में तो उसने मुझे से कहा तुम भी invest कर लो तो नया नया मैंने BDM के वीडियो की त्यारी करना शुरू किया था उसे मैं मैं किताब पढ़ रहा था एक book में पढ़ा था कि risk आप उतना ही लो जितना आप आराम से जहिल सकते हो मतलब वो अगर डूब जाए तो भी आपको कोई दिक्कत ना हो तो उस समय मैंने डिसाइड किया कि वो flat मुझे नहीं खरीदना है मेरे पिता जिनी मुझे फोन करके कहा भी कि तुम्हें financial support चाहिए तो मैं तुम्हें दे दूँ मैंने मना कर दिया यह अपने आप में बहुत नया चीज़ किया मैंने इससे पहले जो भी decisions में लेता था वो दूसरे से पूछ कर यसे पापा से पूछ लिया या कोई और जो मुझे से ज़्यादा समझदार मुझे लगता है उससे पूछ के मैं करता था और उस flat में मेरे साथ ही एक और आदमी इंवेस्ट करने वाला था उसने किया और वो बिचारे का बहुत बड़ा लॉस हुआ अभी तक 10 साल हो गए है वो flats ready नहीं हुए EMI's जा रही है अभी तक court में case चल रहा है यह तो एक personal example दिया मैंने but मैंने देखा कि wisdom चाहे time का investment हो चाहे पैसे का investment हो यह खुद करने से ही आती है लोग कहते हैं कि आप अपने stocks में पैसे लगाईए real estate में लगाईए या mutual fund में लगाईए लेकिन मैं सबसे पहले आप से कहूंगा आप अपने उपर पैसे लगाईए जो भी investment करिए बहुत छोटा होना चाहिए और उसको बहुत ध्यान से study करिए अभी कुछ दिन पहले एक हमारे friend है वो भी stock में काफी involved रहते हैं तो उनसे मैं पूछ रहा था कि मुझे stock सीखना है कुछ साल पहले की बात है तो मैं कितने का stock खरी दिए हूँ होने का कि आप एक decide करिए amount जो की बहुत ज़ादा नहीं होना चाहिए ताकि risk बहुत नहीं हो लेकिन बहुत कम भी नहीं होना चाहिए नहीं तो आपका ध्यान नहीं जाएगा उस stock पर तो जो भी आप investment करिए वो बहुत ही carefully study करने के लिए करिए growth के लिए नहीं सबसे पहले level पर जो भी आप investment करेंगे वो study के लिए होगा जैसे किताबें आपको पढ़ाती है ऐसे ही investment भी आपको पढ़ाती है इस चीज़ से कत्राई मत धेर सारे लोगों से advice लीजे लेकिन final decision आपका होना चाहिए आप कोई घर खरीद रहे हैं कोई जमीन खरीद रहे हैं कोई stock में पैसा लगा रहे हैं किसी company में पैसा लगा रहे हैं आप ये जान लिजे कि आप कर रहे हैं कोई और नहीं ये मुश्किल होगा बिकाज हमको लगता है कि नहीं कि हमारे वो friend है वो successful है और उन्होंने कहा है तो जरूर फाइदा होगा ऐसा बलकुल मत करिएगा एक हमारे close friend है उन्होंने तकरीबन 30 लाख रुपए इंवेस्ट किया क्रिप्टो करंसी में पिछले 4-5 सालों में और जब भी मैं उनसे पूछता था क्यूं कर रहे हो जैसे आप खाना खाते हैं तो आप डिसाइड करते हैं कि मैं खा सकता हूँ मरे पेट में भूख है ऐसे ही आपको अपनी experience से investment करना है So invest very wisely Middle class trap से निकलने के लिए ये बहुत ही common तरीके से बताई जाती है ये important advice है लेकिन मैं इसमें कुछ चीज़ें add करना चाहता हूँ Multiple income streams आजकल बहुत से add आते हैं कि मेरे पास 10 income stream है 15 income stream है मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि शुरू में आप single stream try करिए मतलब कोई नौकरी जो आपकी stable income हो सके और उसी के साथ साथ एक और just two streams of income तीन नहीं दो क्योंकि हमारे बास जो भी time और effort है वो जैसे ही divide होता है तो वो जो stream of income जहां से भी आप लाना चाहते हैं बहुत कम हो जाती है अगर आप एक नौकरी करते करते किसी start-up में hustle कर रहे हैं या कोई gig कर रहे हैं तो दोनों में ही नुकसान होता है मैंने अक्सर देखा है लोगों को जो लोग दो काम एक साथ करते हैं उसमें से केवल एक काम है जो dominant होता है जिसके उपर वो सबसे ज़्यादा ध्यान लगा सकते हैं in fact इसमें Rich Dad Poor Dad की series है जो हमने cover किया है WBX में वो कहते हैं कि दिन का जो peak time है सुबह 9 से लेकर के शाम को 4-5 बे तक का वो peak time आप जिसको देते हैं वही business grow होता है तो वो तो अपना main जहां से सबसे ज़्यादा income आ रहा है उसको दीजिए लेकिन बाकी time में भी कुछ करते रहिए और वो कुछ धेर सारी चीज़े नहीं होनी चाहिए वो second source of income होनी चाहिए तो इससे पहले कि आप multiple source of income लेने की कोशिश करें पहले दो source of income लेने की कोशिश करें और इसी में हम छोटी सी आपके लिए खुश खबरी ला रहे हैं कि अगर आपने ये course join किया है आपने हमारा course join किया तो हमारे website के जरीए आप affiliate marketing भी कर सकते हैं और earn भी कर सकते हैं ये अभी हम लोग बहुत जल्दी launch करने वाले हैं हमारे website dkbrains.com के थुरू तो एक आपकी extra source of income हो जाएगी आपके job के अलावा next point बहुत क्लीशे लगेगी बहुत किसी पिटी बात लगेगी लेकिन मैंने देखा है अगर इस चीज़ को आप भूल जाएंगे तो आप धेर सारी कमाई करेंगे लेकिन फिर भी आप mental class trap से निकलेंगे नहीं अगर आपकी income कम चार गुनी, पाँच गुनी, दस गुनी होगे तब भी mindful spending जब भी हम लोग खर्च करते हैं तो हम impulse से खर्च करते हैं आपको अपने आप से पुछना पड़ेगा आप कोई भी चीज़ खरीद रहे हैं आप एक phone खरीद रहे हैं आप कहीं पर be invest कर रहे हैं तो want और need इसके बीच का difference केवल आप ही जान सकते हैं खाने के बारे में कहा जाता है खाना उतना खाई है जितना आपके पेट में थोड़ी सी जगे खाली हो और खर्च के बारे में कहा जाता है आप उतना खर्च करिए कि अगर वो समान जो आपने लिया है वो आज के आज तोट जाता है खराब हो जाता है तो कल जाके आप दुबारा खरीच सकते हैं तो इसको बोलते हैं mindful spending अपनी जरूरत और अपनी लग्शिरी इन दोनों की बीच में difference आपको पता होना चाहिए निरो मोधी, विजय मालिया ये लोग इसी चीज का शिकार है impulse buying का क्योंकि एक बार आपको आदत पढ़ जाती है महंगी चीजें खरीदने का और show off करने का उसका कोई अंत नहीं है और मैं चाहूंगा कि long term में आप अपने आपको कैसे चाहते हैं आपका परिवार आपकी legacy कैसी हो लोग आपको कैसे याद करें एक lavish आदमी की तरह एक ameer ayash की तरह या एक moderate disciplined इंसान की तरह तो जो आप चाहते हैं लोग आपको perceive करें वो habits भी develop करें mindful spending next point है daily observation actually मैं तो कहना चाहता था daily meditation लेकिन meditation जैसे कि आप जानते हैं जोनोंगा advanced अगर आपने joint किया है तो या वैसे भी हमारे वीडियो में हम share करते हैं कि meditation एक बहुत ही advanced activity है हम केवल उसकी preparation कर सकते हैं तिकि आपने कहा financially भी grow होना है और spiritually भी grow होना है लेकिन इन दोनों में से primary आपका spiritual होना चाहिए primary और उसके लिए आपको हर रोज 10-15 minute, 20 minute या आदे खंटे निकालना होगा अपने आपको समझने के लिए मेरी suggestion ये है कि आप एक journal maintain करना शुरू करें daily journal आप उसमें अपने दिन भर की जो सबसे pre-dominant activity है जिसने आपके emotions को trigger किया जिसकी विए से आप disturbed हुए या कोई चीज है जिसने आपको बहुत खुश किया उसको उसमें उट डाउन करिए ये process ही अपने आप में observation का काम करेगा plus जब तक आप अपने आपको पूरी तरह से spiritualized नहीं महसूस करते मतलब मैं अपने आपको कहता हूँ मैं जनोगी हूँ ये मैं पिछले कुछ सालों से कह रहा हूँ होसलता है आपने कोई course जोइन किया हो कहीं पर कोई training ली हो लेकिन अभी तक आप कोई योगी नहीं बने है कि किसी रस्ते पे कोई path पे नहीं चल रहे है अबे तक आपने spirituality को seriously pursue करना नहीं शुरू किया है जब तक ऐसा नहीं है तब तक मेरी सलाह ये है you should continue to watch read some one person जो आपको resonate करता है जैसे मैंने जनोगा को जब समझना शुरू किया तो वो continuously कई सालों से चल रहा है तो एक teacher आपका होना चाहिए जो आपको समझ में आता है तो daily study and daily observation next point मैं करता नहीं हूँ लेकिन बहुत से लोग कहते हैं ऐसा करना चाहिए और मुझे लगता है ये मेरे साथ naturally होता है visualizing success जब भी आप अपने आपको successful बनाना चाहते हैं तो बहुत बार मन दुखी हो जाता है जब वो desired result नहीं आता उस समय आपने आपको अपने goals याद दिलाईए एक long term goal क्या है और आपके short term steps क्या है करीब एक देर साल पहले से मैंने जनुविले के बारे में बात करना शुरू किया लेकिन इसका vision मेरे पास almost 10 साल पहले से है जब मैंने जनुगा पहली बार उठाई थी तब से मेरे मन में ये है कि एक आश्रम बनेगा जहाँ पर हम एक lifestyle दिखाएंगे एक जनुगी की मैं जी कर दिखाऊंगा और आप उसको मेरे साथ जी सकते है ये 10-15 साल पहले की बात है वो गोल मेरे मन में अभी तक है मैं उसको भूलता नहीं हूँ और जब भी मैं किसी से बात करता हूँ तो आप लोग भी मुझे इंस्पायर करते हैं अभी कल की बात है एक मैं मैं ने बांबे से फोन किया था बोलती है जनुगी ले कब रेडी होगा हम आपके साथ रहना चाहते हैं तो अपने गोल्स को देखते रहिए कि वो वो इंपोर्टन है वो आपके लिए इंपोर्टन है वो कब तक पूरा होगा इसकी चिंता मत करिये but it should be there in front of your eyes because success के लिए you need to have something much bigger than daily life daily boredom, daily luxury daily, अच्छा अच्छा खाना खाना है गाड़ी में घुमना है इससे कोई बड़ी चीज चाहिए होगी spiritually successful होने के लिए भी financially successful होने के लिए और यहां तक कि आप spirituality को भी अगर दुनिया को देना चाहते हैं सीख करके तो you need to have goal so start thinking about it मैं यह नहीं कहूँगा कि अभी goal burn के app का बट सोचना शुरू करिए next point बहुत important है मैंने एक खर्चे की बात की लेकिन यह point उससे भी ज़्यदा important है avoid debt एक हमारे friend है वो कहते हैं मैं तो भाई उधारी पर ही जीता हूँ पैसे खुब कमाते हैं लेकिन जितना कमाते हैं उससे ज़्यदा उड़ाते हैं यह कोई spiritual quality नहीं है बहुत सी scriptures में तो debt को शराब के साथ जुए के साथ रखा गया है क्यूंकि आप spiritually free होना चाहते हैं और even आप पैसे रुपैसे भी जो successful होना चाहते हैं you want basically peace of mind आप चाहते हैं पैसे की वैसे आपको tension ना हो stress ना हो और अगर loan ले लिया है आपने आपका तो पता नहीं बट मुझे बहुत दिक्कत होती है ऐसा लगता है जैसे कोई पीछे से बार-बार धक्का मार रहा है एक लंबी सी बड़ी सी line है और उसमें कोई आदमी पीछे से धक्का मार रहा है मुझे वो life चाहिए ही नहीं इसलिए मैं आपको यही suggest करूँगा avoid debt at all cost और अगर आपने ले रखा है तो सबसे पहले उसको भर दीजे कोशिश करिए कि वो priority से खतम कर दीजे तब तक कोई बड़ा खर्चा मत करिए जब तक कि आपका उधार पूरी तरह से clear नहीं हो गया next point है seek mentors बहुत मुश्किल से mentors मिलते हैं और जब मिलते हैं तो आपको accept करने को ready हो ये भी बहुत मुश्किल है जितने भी लोग super successful हैं उनके mentors हैं और दोनों ही क्षेतर में profession में भी और spiritual रस्ते पे भी you need mentors ये आपको बहुत ग्यान शायद ना दे पाएं लेकिन एक काम जरूर करते हैं वो आपको खत्रों से पहले अगाह करा देंगे क्योंकि उन्होंने वो रस्ते पहले से चले हैं जिस पे आपने स्टार्टिंग की है तो अपने आपने यही सबसे बड़ा रीजन है mentors को रखने का seek mentors next point है मेरे ख्याल से अब आपको काफी clear हो चुका है कि एक आपको moderate life जीनी है इसलिए मैं पसंद करता हूँ कृष्ण मूर्थी compared to Osho you should live simple life अगर आप financially successful होना चाहते हैं और spiritually भी आगे बढ़ना चाहते हैं तो अपना ideal मनाईए कृष्ण मूर्थी को और रमण महरशी को ना की Osho को तिकी जैसे से पैसा आएगा वैसे वैसे हमारे अंदर की दवी हुई वासनाएं निकल के आएंगी हमारे एहनकार निकल के आएंगे हमारी tendencies निकल के आएंगी और सबसे important हमारे past roadbandh निकल के आएंगे ऐसे कर्म जो चुपे हुए दबे हुए थे और जब वो आते हैं वो real test है आपका और आपने अगर ये वरत ले रखा है कि मैं एक simple life जीऊंगा तो एक तरह से आपकी safety belt है accident से आप बच्चते हैं क्योंकि आप देखेंगे एक point के बाद जब आपके पास basic communities पूरी हो जाएंगी जैसे भी मेरे पास घर है अपना खाने के लिए प्रयापत खाना है, कपड़े है उसके बाद आपको बहुत कुछ नहीं चाहिए होता है उसके बाद आपको चाहिए होता है time लेकिन आपने अगर एक lavish life जीने की आदर डाल रखी है कि मुझे world tour करना है हर साल अपनी नई गाड़ी change करनी है तो आप spiritual life start नहीं कर पाओगे आप अपनी साधना regularize नहीं कर पाओगे आप खली सोचोगे कि मुझे spirit चलाद भी बनना है और जब मैं simplicity की बात करता हूँ तो दोनों तरीके से simple होना चाहिए physically भी और mentally भी और ये point सबसे जरूरी है दोस्तों embrace failure schools ने हमको डरा दिया है fail होने से दरा दिया है लेकिन अगर आपको successful होना है तो आपको failure से शादी करनी पड़ेगी invite करना पड़ेगा failure को ये मानके चलना होगा कि हर एक failure आपके लिए सीड़ी का काम कर रहा है उनको avoid मत करिये उसको analyze करिये उसको investigate करिये देखिए वो आपको क्या सिखा सकता है आपने वो कौन सी छोटी या कौन सी बड़ी भूल हो गई आप से जिसकी वह से आप fail हुए so don't avoid failure but embrace it और आजका last point है stay updated success बहुत ही relative है अगर आप right profession में नहीं है right industry में नहीं है right लोगों के contact में नहीं है आप aware नहीं है तो आप चीज़ों को miss कर सकते है इसलिए habit डालिए नई चीज़ों को study करने की नए लोगों से मिलने की अपने आपको update करनी की आजकल मैंने एक नया course चालो किया है जुग जुग जीयो जिसमें एक trend आ रहा है आप सब उसको देख भी रहे होंगे आपके आसपास में लोगों के साथ कि जो हमारी health है infectious disease, malaria, typhoid इस तरह की जो भी बिमारिया हैं उससे तो हमको doctors बचा लेते हैं लेकिन चार बड़े-बड़े horsemen यमराज बैठे हैं जिसके सामने doctors भी कुछ नहीं कर पाते cardiac disease, heart problem cancer neuro-degenerative disease और type 2 diabetes इसके लिए आपको खुद ही aware होना पड़ेगा मैं doctor हूँ लेकिन जो चीज़ें आज मैं पढ़ा रहा हूँ जुग-जुग-जीओ में वो हमारे medical college में नहीं पढ़ाया किया है और अभी अगले individually बहुत से doctors इसको practice कर रहे हैं अपने patients को और अपने friends को पढ़ा रहे हैं, सिखा रहे हैं तो health wise you have to be very healthy कि बिना health के success किसी काम की नहीं है और spiritually भी अपने आपको तभी grow कर पाएंगे अगर आपकी body स्वस्त है तो जो भी latest चीज़े हैं उसको study करिए, उसके साथ कम से कम aware होईए बहुत जल्दी हम लोग आपके लिए website लाने वाले हैं जिसमें आप भेर सारी courses one-to-one sessions और जनुगा retreat हमारे साथ कर सकते हैं ठीक है? आपके अगर कोई questions हो तो मुझे दीजे I'll wait for them I like when you interact with me Thank you so much कुछ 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 कुछ